प्लेन में बम फोड़ दोगे। अमरनाथ यात्रा करने कोई जा रहा है उसको मार दो, वैष्णो देवी जा रहे हैं उनको मार देगा, कश्मीर में आके चौराहा पे तड़तड़ा के गोली चल जाएगा। गोली लगने के बाद भी अपना काम करते गए, तड़तड़ा के मार दिया, यही दो तीन ठो को मार दिए हुए थे। मारे पाकिस्तानियों को सब तहस नहस हो गया, सब मर गया। से पाकिस्तानी आ रहे हैं सब ये सोचकर कि यहाँ पे तो इंडियन आर्मी ज़िंदा ही नहीं बच सकती है, कपड़े ही नहीं है। ये हो गया सियाचिन ग्लेशियर। अब यहाँ पाकिस्तान आगे आ गया यहाँ पर। अब जब यहाँ पाकिस्तान आ गया उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी में पाकिस्तान यहाँ आ गया। अब हम लोग जाएँ कैसे यहाँ पर? और यहाँ पे ठंड होता है माइनस साठ डिग्री सेल्सियस, माइनस साठ डिग्री। दस या बीस सीटी दीजिएगा तो आलू उबलता है, दस या बीस सीटी में आलू उबलता है। अगर थूकिएगा ना तो ज़मीन पे गिरने से पहले जम जाएगा। थूक दीजिए किसी को तो चोट लगेगा उसको। वहाँ दाढ़ी बनाना नहीं दिया जाता है ताकि ये ठंड रोक लेता है। दाढ़ी में कहाँ ठंडा लगता है? लड़की लोग में बाल में जो सर पे रहता है ठंडा लगता है, रोक लेता है कि नहीं बाल वगैरह? यहाँ पे बाल ठंड रोक लेगा। आप लोग का तो बाल बड़ा रहेगा, इसे खोल के कान के पास ढक लीजिएगा तो हवा जाएगा नहीं जाएगा। अब आप लोग में तो दाढ़ी नहीं है तो पता कैसे चलेगा, लेकिन यहाँ पे जो चीज पते दाढ़ी में थोड़ा भी ठंडा नहीं लगता, थोड़ा भी यहाँ पे हवा जाता है जी। जो रखता है दाढ़ी उसको पता है, ठंडे नहीं लगेगा इसमें आप। हाँ कंबल <laughs> कंबल नहीं है, ये का टांग रहा है बाबू। तो पाकिस्तान यहाँ पर क्या हुआ, अपनी सेना भेज दिया। अब यहाँ लड़ने के लिए हमारे पास उतने ठंड वाले कपड़े नहीं थे क्योंकि हम दोनों में समझौता था। अब ये कपड़ा बनाता था नॉर्वे नाम का देश। कौन बनाता था? नॉर्वे नामक देश। अब नॉर्वे के पास हुआ कि भैया अब यहाँ पे तो पाकिस्तानियों को भगाना पड़ेगा, तो पता चला कि भैया ये कपड़े कौन देगा, नॉर्वे। तो भारत सरकार गई नॉर्वे में कपड़ों का सैंपल देखने के लिए कि कौन कपड़ा रहेगा, किस साइज़ का लेना पड़ेगा, कितना प्राइस रहेगा, नेगोशिएशन होगा। तो भारत सरकार नेगोशिएशन वगैरह सब कर और के जब फाइनल ऑर्डर देने गई तो नॉर्वे नामक देश कह रहा है कि अभी हम ये डिलीवरी नहीं दे पाएँगे, दो साल बाद देंगे, हमारे पास बहुत ज्यादा ऑर्डर अभी पेंडिंग में है, पहले उनको क्लियर करेंगे। तो भारत ने पूछा कि किस देश से ज्यादा ऑर्डर है, तो कह रहा है पाकिस्तान से। <laughs> भारत का तो हालत ही खराब हो गया कि भैया हमारे पास लड़ने के लिए उस लायक कपड़े भी नहीं थे जो उतने ठंड को रोक सके। अब हम लोग के पास यही समस्या था, अगर इंतजार करते तो पाकिस्तान के पास वो कपड़े भी आ जाते। और जो पाकिस्तानी सोल्जर वहां गए थे वहां उनके पास पहले से वो कपड़े थे। पाकिस्तानी जो वहां लड़ रहे थे ना, वो लोग पहले से प्लान, पांच साल पहले से प्लान बनाए थे सर कि हम लोग सियाचिन पे क्या कर लेंगे, कब्जा कर लेंगे। अब भारतीय सेना जो थी इधर से ऑपरेशन राजीव चालू करती है। क्या चालू करती है? ऑपरेशन।
और यहाँ से भारतीय सेना इन्हीं कपड़ों में पहुँच जाती है कहाँ पर? सियाचिन ग्लेशियर। यही जो ठंड वाले कपड़े होते हैं इसके लिए। हालाँकि ये ठंड रोकने के लिए उतना सुटेबल नहीं होते हैं, वहाँ हाइपोक्सिया हो जाता है, सांस नहीं ले पाता है, और ठंड इतना रहता है, हवा भी इतनी नमी रहती है, सांस लेते जाएँगे तो पानी भरने लगता है फेफड़ा में, पानी भरने तो उतना नॉर्मल ह्यूमिडिटी रहेगी तो बाहर चला तो ठंड एकदम भर जाएगा, हाइपोक्सिया हो जाएगा, पानी भर जाएगा तो सांस ज्यादा नहीं जाएगा, सांस नहीं जाएगा तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, और वैसे भी हाइट पे ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो उसे हाइपोक्सिया कहा जाता है। तो वहां सैनिकों को क्या होने लगा? हाइपोक्सिया होने लगा। उसके बावजूद सैनिक वहां पहुंचे। अब जब वहां सैनिक पहुंचे थे तो टेंट डाल के वहां सैनिक, सफेद रंग का टेंट होता है, डालते वहां रहे। रेडियो सिग्नल नहीं देना होता है वहां पे, रेडियो सिग्नल बोलेंगे तो पकड़ में आ जाएगा यहाँ पर। अब वहां पे एक चंचल पांडे, चंचल पांडे करके था एक सैनिक जिसकी पोस्ट पे ड्यूटी थी रात में। तो वहां पर जब वो ड्यूटी कर रहे थे तो एक पाकिस्तानी गोली चलाया गया। तो एक पाकिस्तानी जब गोली चलाया ना तो इन्होंने देख लिया, ये भी इधर से गोली चला दिए, तो वो गोली डायरेक्ट आके इनको लग गई। चंचल या चुनमुन करके ऐसे ऐसे करके नाम, तो गोली लग गई डायरेक्ट, और डायरेक्ट गोली लगी, लेकिन इधर से गोली चला दिए थे। अब जब गोली चला दिए ना तो गोली की आवाज सुन के जो हमारे बाकी के फौजी थे वो लोग जग गए, और वो जगने के बाद मारे पाकिस्तानियों को सब तहस नहस हो गया, सब मर गया, सब वहां पे पाकिस्तानी सब मर गया। अब भारतीय सेना जो ठंड से कांप रही थी, जो मर गए सब, उन सबके बाद नॉर्वे का बना हुआ कपड़ा था, उन सबको उघारे कर दिया, और ठंड वाला जो कपड़ा था कौन पहन लिया? भारतीय सेना। भारतीय सेना पहन ली वहां पर। अब भारतीय सेना जब पहन ली तो सारे कपड़े एकदम रेडी हो गए, यहाँ पर सारे लोग रेडी हो गए। अब उधर से पाकिस्तानी आ रहे हैं सब, ये सोचकर कि यहाँ पे तो इंडियन आर्मी जिंदा ही नहीं बच सकती है, कपड़े ही नहीं है, तो खाना पीना दे रहे थे सब यहाँ पे। समझ में आ गया कि नहीं? कारगिल और सियाचिन की लड़ाइयों में पाकिस्तान कंफ्यूज हो गया, क्योंकि जो कारगिल और सियाचिन की लड़ाई में पाकिस्तान इस बात से कंफ्यूज हो गया कि भारतीय सेना में जो मुस्लिम सैनिक थे, जब वो नमाज पढ़ रहे थे तो पाकिस्तानियों को लगा कि ये पाकिस्तानी आर्मी है, वो बैला सब हेलीकॉप्टर से खाना गिराने लगा, सब खाओ खाओ खाना खाओ खाना खाओ। इंडियन आर्मी मारी धो के रद्द कर दी यहाँ पर। अब पूरे पोस्ट पर कब्जा किसका हो गया है? Indian army. पाकिस्तानियों के पास हथियार था, वो पहले से पहुंचे थे, उनके पास नॉर्वे का बना हुआ कपड़ा था, इसके बावजूद सारे के सारे पाकिस्तानी मारे गए और हम लोग का एक जवान शहीद हुए थे। और वो भी शहीद होते होते अगर गोली नहीं चलाए रहते तो ये लोग सोए रहते, समझ में थक के सोए हुए थे। एक आदमी संतरी की ड्यूटी लगी रहती, कभी भी पूरी फौज नहीं सोती है, बाहर ड्यूटी, अगर नहीं चलाए रहते तो वो तो गोली दूर से चलाया था, उसकी आवाज आती नहीं, इनका इन लग जाता है यहाँ पे, अगर नहीं चलाए रहते तो सोए रहते लोग। तो सोचिए गोली लगने के बाद भी अपना काम करते गए, तड़तड़ा के मार दिए, यही दो तीन ठोक मार दिए हुए थे यहाँ पर। उसके बाद ये लोग जगे, फिर उसके बाद मार दिए। बाद में पता चला बाप तो बाप होता है ना। <laughs> नहीं समझ आ गया। मरा गए सब पाकिस्तान वाले वहाँ पर। यूएनओ वगैरह, अब देखिए उसको हम लोग को दिक्कत क्या है? पाकिस्तानी फौज से प्रॉब्लम नहीं है। भाई, आतंकवाद क्यों भेज देते हो? जैसे ताज होटल में जो लोग मासूम गए थे, कोई दूसरे देश से आया था, कोई छोटा बच्चा था, मार दिया उसको। दिक्कत इससे है, ट्रेन में बम फोड़ दोगे। अमरनाथ यात्रा करने कोई जा रहा है, उसको मार दो। वैष्णो देवी जा रहे हैं, उनको मार देगा। कश्मीर में आके चौराहा पे तड़तड़ा के गोली चल जाएगा। भाई, प्रॉब्लम इससे है। तुम्हें लड़ना है तो तुम लड़ो ना। कब मना किए हैं? ऐलान जंग करो, आज का आज ही लड़ लो। समझ आ गया कि नहीं आ गया? सियाचिन पे अभी इंडिया कब्जा है। किसका कब्जा है? इंडिया। तो अभी भी कपड़वा रखा हुआ है इंडियन आर्मी के म्यूज़ियम में। <laughs> समझ आ गया कि नहीं आ गया? और उन सबको दफना दिया गया। इंडियन आर्मी जब भी पकड़ती है तो उन सबको दफनाती है इज़्ज़त से, जबकि पाकिस्तान वाले ऐसा नहीं करते। हम लोग का सैनिकों को पकड़ते हैं, सर और काट के लेके चल जाते हैं। कभी कान काट लेगा, सर काट लेगा, सब बदतमीजी करते हैं सब लाश के साथ वो सब। ये गलत बात है पाकिस्तानियों को। क्या कीजिएगा? जब बकलोल बकलोल है सब, उन सबको आता क्या है बिरयानी बनाने?